हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का vivek Mishra trading में। डेस इन्वेस्टर हम लोग जिस कंपनी को डिस्कस करने वाले हैं udaipur cement work limited है। क्वार्टर थ्री के इसके नतीजे आ गए हैं, तो कैसे आए हैं नतीजे उसी को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और इसके चार्ट पे भी बात करेंगे। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं NEWS और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स के लिए, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। समझते हैं दोस्तों कैसा भी परफॉर्म कर रहा है। तो थर्टी फाइव रुपीज़ फिफ्टीन पैसे के अराउंड कंपनी trade कर रही है। कंस्ट्रक्शन मटेरियल वही cement प्रोवाइड करती है। अर्निंग पर शेयर जो है वन पॉइंट सेवन फाइव की चल रही है। मार्केट कैपिटल eleven point zero seven one billion की है। प्राइस अर्निंग रेशियो इस टाइम पे ट्वेंटी पॉइंट टू चल रहा है। इस हिसाब से देखें दोस्तों तो कुछ इतना अच्छा भी नहीं है पर इतना ख़राब भी कंडीशन नहीं है। चार्ट में देखेंगे तो एक हाई बड़ी सी रैली था इसका सत्ताईस से लेके काफ़ी अच्छा गया था। थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन देने के साथ ही तो काफ़ी बड़ी रैली होने की वजह से इसमें करेक्शन हम लोगों को दिखी है। और अब करेक्शन का जो, क्योंकि काफ़ी टाइम से था, अब आप देखिए फिफ्टीन जुलाई से अब तक तो काफ़ी अच्छा रिकवर हो चुका है, तो इसमें एंट्री के लिए मौका है और बाकी सब चीज़ों के लिए। तो इसके नतीजे समझते हैं, उसके बाद चार्ट पे बात करेंगे। मार्केट कैपिटल वन थाउजेंड करोड़ से अब अब की हो गई है, बस स्टिल अभी भी वन थाउजेंड के अराउंड ही है, तो कुछ पर ठीक है क्योंकि वन थाउजेंड क्रॉस कर दिया है, अच्छी बात है। रिटर्न ऑन इक्विटी देखेंगे आप लोग इसका तो बहुत ज़्यादा शानदार है, थर्टी वन पॉइंट फोर परसेंट का। आर ओ सी ई भी इसका सिक्सटीन का है, जो कि एक अच्छा नंबर दिखता है। प्रॉफिट ग्रोथ, सेल ग्रोथ पिछले बारह महीने की जो रही है दोस्तों वो काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। एक सौ दो परसेंट प्रॉफिट ग्रोथ इसका इंक्रीज हुआ है कंपनी का, और सेल ग्रोथ जो है वो चौबीस पॉइंट छः परसेंट इंक्रीज हुआ है। तो दोनों ही चीज़ें बेटर इंक्रीज हुई हैं। कंपनी की फेस वैल्यू देखी जाए दोस्तों तो फोर की आ जाती है। अब उदयपुर जैसे नाम में ही है तो जाहिर सी बात है Rajasthan में ही होगा, तो इसका जो registered office है वो Jaipur Rajasthan में ही है। कंपनी के काफ़ी सारे सब्सिडीज़ हैं जैसा कि यहाँ पे बता रखा है कंपनी ने, और काफ़ी सारी चीज़ों पे कंपनी जो है वर्क करती है। रिटर्न ऑन एसेट की बात करें तो सिक्स पॉइंट थ्री एट परसेंट का है। क्वार्टर वाइज जो नतीजे यहाँ पे मेंशन है दोस्तों वो थोड़े ख़राब दिख रहे हैं आप लोगों को, पर अभी हम लोग चेक कर लेते हैं और हाई लो का आपको यहाँ पे डिफरेंस भी दिख जाएगा। चेक करते हैं कैसे रहे हैं नंबर और कैसी अभी कंडीशंस चल रही है। तो हम लोग दिसंबर का देखने वाले हैं जो जस्ट अभी आया है, पिछले क्वार्टर से हम लोग कंपेयर करेंगे और लास्ट ईयर से भी कंपेयर करेंगे। सबसे पहले सेल की बात कर ले तो कंपनी ने लास्ट टाइम से काफ़ी अच्छा सेल किया है और लास्ट ईयर और लास्ट क्वार्टर दोनों से ही अच्छा कंपनी ने सेल किया है। पर आप देखेंगे तो एक्सपेंसेस जो थे वो थोड़े कम हुए लास्ट ईयर पिछले क्वार्टर में, तो उसकी वजह से ऑपरेटिंग से प्रॉफिट लास्ट ईयर का 36.43 करोड़ का था। फिर अभी जो सितंबर का है वहाँ पे 31.56 करोड़ का हुआ था और अभी जो करंटली आया है वो 27.91 करोड़ का हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ देखने वाली रहेगी, क्योंकि देखिए कंपनी ने सेल अच्छा किया पर एक्सपेंसेस बढ़े, तो उसकी वजह से आपको इस यहाँ पे नंबर में थोड़ा कम दिख रहा है ऑपरेटिंग प्रॉफिट से, बट स्टिल कंपनी ने परफॉर्म तो अच्छा किया ही है। अब एक्सपेंसेस खर्चे तो होते ही हैं, इस बार थोड़े खर्चे ज़्यादा हुए, मतलब लोगों को थोड़ा सस्ता बेचा होगा या जो भी है, बाकी सारी चीज़ें वो आ जाती हैं उसकी वजह से तो आपको यहाँ पे दिख रहा है। अभी हम लोग जैसे कि इसके profit growth, profit before tax पे बात कर लें तो वहाँ पे भी लास्ट ईयर का क्योंकि ऊपर से ही अच्छा आ रहा है तो जाहिर सी बात है यहाँ पे भी एक अच्छा आपको दिखेगा। तो 15.55 करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पे भी आपको दिखेगा कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में भी, और पिछले क्वार्टर में भी 12.22 करोड़ का प्रॉफिट था, अच्छा नंबर था। अभी जो आया है वो 7.37 करोड़ का प्रॉफिट आया है प्रॉफिट बिफोर टैक्स में। अब देखिए इस बार का जो टैक्स है, कंपनी ने टैक्स भी ज़्यादा दिया है, लास्ट ईयर कोई टैक्स ही नहीं था तो वो अच्छा नंबर दिख रहा है आपको। पिछले क्वार्टर में 16.86% का टैक्स दिया तो वहाँ पे 10.16 करोड़ का प्रॉफिट था, यहाँ पे 26% टैक्स दिया तो इसलिए 5.39 करोड़ का प्रॉफिट आया है। जो कि दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो क्योंकि जून के दिसंबर के नेट प्रॉफिट में आपको दिखेगा कि 3 टाइम्स कम है, 3 टाइम्स कम है लास्ट ईयर से, और पिछले क्वार्टर से भी ऑलमोस्ट 1 टाइम कम आपको दिख रहा है। पर आप परफॉर्मेंस में देखेंगे सेल का जो होता है वहाँ पे कंपनी ने काफ़ी अच्छा किया है, पर एक्सपेंसेस ज़्यादा है उसकी वजह से परफॉर्म मतलब ऑपरेटिंग से प्रॉफिट कम बना है। तो अगर इसको हम कहीं ना कहीं पे लें तो कंपनी ने परफॉर्म तो बहुत अच्छा किया है। अब जो नेट प्रॉफिट ही काउंट किया जाता है वहाँ पे पर नंबर इतने अच्छे नहीं दिख रहे हैं। तो अगर ये आने वाले टाइम पे अच्छा कर लेती है तो ये जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छी है और ये जो अगले क्वार्टर में हम लोग देखने को मिलेगा। फिलहाल तो यही इसके नतीजे थे। अभी हम लोग इसके अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न्स और बाकी चीज़ों को डिस्कस करें तो कंपनी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है। पिछले 12 महीने का जो रिजल्ट है वहाँ पे कंपनी <clears throat> ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट लास्ट ईयर जितना अभी प्रॉफिट कर चुकी है और अभी भी एक क्वार्टर बचा हुआ है, क्वार्टर फोर, तो देखना होगा कि उसमें कैसा जाता है इसका और उसके बाद हम लोगों को क्लियरली पता लग पाएगा यहाँ का। फिलहाल अभी अच्छा चल रहा है कंपनी का और आप पुराने 2014 से देखेंगे तो अच्छा कर रही है कंपनी और धीरे धीरे ये चीज़ें बेटर होती जाएंगी। तो अभी इसमें उम्मीदें हैं और क्योंकि प्राइस भी पेनी स्टॉक जितना ही है तो एक अच्छे जोन में है, शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में इसके कोई दिक्कत नहीं है। चार्ट पे बात कर लेते हैं तो शेयर को जो सपोर्ट मिल रहा है दोस्तों वो मिल रहा है <clears throat> सपोर्ट मिल रहा है तैंतीस रुपये बीस पैसे पे। अगर आपको इसको ख़रीदने के लिए जाना है तो आप इसको ख़रीदने के लिए बिल्कुल जहाँ पे अभी trade कर रहा है वहीं पे ही ख़रीदने का अच्छा जोन है, तो आप ख़रीदने के लिए जा सकते हैं। और पहला टारगेट हो जाएगा हम लोगों का इसमें फोर्टी रुपीज़ के अराउंड का। फोर्टी रुपीज़ के बाद हम फोर्टी फाइव का टारगेट लेके चलने वाले हैं। तो यही हो जाएगा फिलहाल इसके ऊपर update. Thanks for watching this video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट कंपनी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।